हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो आज मैं लाई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही मज़ेदार, चटकदार। तो ये है Mumbai ki स्पेशल chana chatpati. तो ये रेसिपी आप लोगों के साथ मैं आज शेयर करने करने वाली हूँ। तो आई होप कि आप लोगों को ये मेरी रेसिपी पसंद आए। तो ये देखिए, मैंने बिल्कुल मुंबई स्टाइल में ये जो chana chatpati है ना फ्रेंड्स, ये बनाई है। तो डेफिनेटली ये आपको पसंद आने वाली है। आप देख लीजिए इसका लुक बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही लाजवाब है। जितनी ये दिखने में अच्छी दिख रही है ना फ्रेंड्स ये चाट, तो इसे chana chatpati बोला जाता है। उससे कई गुना ज़्यादा ये स्वादिष्ट लग रही है और हमने बहुत ही ज़्यादा एंजॉय किया। तो इस रेसिपी को मैंने कैसे बनाया है वो आपके साथ अभी शेयर करूँगी। तो आप मेरे इस रेसिपी को एक लाइक कर दीजिएगा, न्यू हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो ये है काले चने जो कि मैंने ओवरनाइट के लिए भिगो के रख दिए थे और मैंने अभी इसे बॉईल कर लिया है। एक गिलास पानी डाल के बॉईल कर लिए हैं मैंने और बॉईल करते समय मैंने इसमें नमक डाल दिया था। आप देख सकते हो मैं हाथ से दबा रही हूँ तो ये दब जा रहे हैं, मतलब कि ये सॉफ्ट हो चुके हैं फ्रेंड्स। तो हमें कुछ इस तरह से ही लगने वाले हैं चने। तो अच्छे से बॉईल कर लेने हैं हमें। और इसे ना ऐसे कच्चे भी बनाए जाते हैं, बट मैं इसे थोड़ा स्पाइसी बनाने वाली हूँ। तो मैंने डाल दिया है ऑयल और ऑयल में अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे हम जीरा। जीरा नहीं, सॉरी राई। तो जीरा मैंने नहीं डाला है आज। और ये देखिए फ्रेश फ्रेश करी लीव्स, तो ये हमारे पेड़ के करी लीव्स है, तो ये डाल दिए मैंने करी लीव्स। और इसे अच्छे से तड़कने देना है हमें, अच्छे से फ्राई होने देना है। और चने डालने के बाद हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है। ये मैंने डाल दिया थोड़ा सा लहसुन की चटनी। तो इसे अच्छे से मैश कर लेना है। और फिर चने डालने के बाद हमें सिर्फ सोते करना है, मतलब कि ज़्यादा हमें इसे नहीं चलाना है, सिर्फ सोते कर लेना है। सिर्फ हमें थोड़ा सा मिक्स कर लेना है। वो जो ऑयल, करी लीव्स और हमारी जो लाल मिर्च पाउडर है वो एक ये हो जाए, मतलब कि मिक्स हो जाए। ये देखिए ये है हमारे चने और ये है टमाटर और कटी हुई बारीक कटी हुई प्याज, ये कोरिएंडर और गार्निश के लिए मैंने ये सर्कल में काटे हैं प्याज और लेमन और हरी मिर्च। तो आप देख सकते हो इन इंग्रेडिएंट्स से हम बनाने वाले हैं हमारी चना चाट, जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। मैं गारंटी लेती हूँ आपको डेफिनेटली पसंद आने वाली है। तो बहुत इजी और इंस्टेंट बनने वाली ये रेसिपी है फ्रेंड्स। आप अपने बच्चों को ज़रूर से खिलाइएगा बना के, बहुत इंस्टेंट बन जाती है। तो मैंने डाल दिए हैं एक बाउल में चने।
और उसके बाद हमें डालने हैं बहुत सारे प्याज। आप देख सकते हो मैंने बहुत सारे प्याज डाल दिए हैं। तो प्याज डालने के बाद हमें क्या डालना है? हमें डालना है टोमेटो यार, टोमेटो डालेंगे ना अभी, प्याज डाल दिए तो अभी टोमेटो डालेंगे। और ये मैंने बड़ी साइज़ का एक बड़ा टोमेटो लिया था तो इसे भी मैं पूरा डालूँगी। और आप देख सकते हो सिर्फ़ प्याज और टमाटर से ही इसका जो लुक है ना बहुत बढ़िया आ रहा है। इससे मस्त कलरफुल लग रहा है ना, आप देख सकते हो मल्टी कलर में लग रहा है। तो मैंने डाल दिया है कोरिएंडर और थोड़ी सी बचा लिया है यार। क्यों बचाइए आपको पता है ना? हाँ गार्निशिंग के लिए। तो लास्ट में थोड़ा सा गार्निशिंग तो चाहिए होगा ना। गार्निशिंग के बिना तो कोई भी रेसिपी मतलब अधूरी है यार। जब तक हम गार्निशिंग नहीं करेंगे, तब तक हमारी कोई भी रेसिपी अच्छी नहीं लगने वाली है। वो चाहे कितनी भी स्वादिष्ट हो, फिर हम करेंगे इसमें मिक्स मिक्स करेंगे मिक्स करेंगे मिक्स करेंगे। और फिर ये देखिए, ये मैंने ली है एक बहुत ही न्यू वाली, मस्त वाली प्लेट। तो ये बाउल के शेप में है, बट ये बाउल नहीं है, ये है प्लेट। तो आप देख सकते हो मैंने जो है इसमें बाउल में ये chana chat निकाल लिया है। और अभी हम करेंगे, क्या करेंगे? अभी हम करेंगे गार्निश। तो गार्निश करने से पहले मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ा सा लेमन, क्योंकि हमें चटपटा चाहिए होगा हमारा चाट, उसका नाम ही चटपटी है तो चटपटा चाहिए होगा ना यार। तो एक सर्कल में मैंने जो लेमन काटा है वो रख दिया है बीच में, और फिर मैं डालूँगी कोरिएंडर। कोरिएंडर डालने के बाद मैंने जो वो सर्कल वाले गोल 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 पैच काटे हैं ना फ्रेंड्स <laughs> वो हमें रखने हैं। तो दिखने में जितना अच्छा लगता है ना उससे काफ़ी मस्त मतलब खाने में लगता है। तो खाने से पहले हमारे नज़रों को भी पसंद आना चाहिए ना यार। तो ये देखिए हमारी जो chana chat है, हमारी जो चना चटपटी है Mumbai की स्पेशल, वो बनकर रेडी हो चुकी है। मिर्ची से गार्निश कर लिया है। I hope आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.